जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक और जॉब वैकेंसी के बारे में बात करूंगा जो Chhattisgarh state power generation company मर्यादित मतलब कि लिमिटेड में निकली हुई है। सबसे पहले वीडियो की स्टार्टिंग में बता देना चाहूँगा दोस्तों, ये जो वैकेंसी है ये अप्रेंटिसशिप पे निकली हुई है उन्नीस सौ इकसठ के अधिनियम के तहत, और यहाँ पे आप लोग डेट देख पाएंगे सात सात दो हज़ार इक्कीस की है। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको छत्तीसगढ़ में पुलिस भर्ती और जॉब से संबंधित जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ से प्राप्त हो जाएंगी। तो मैं बात करता हूँ अप्रेंटिस किसके लिए निकला है। ग्रेजुएशन बेस पे जो निकला हुआ इंजीनियर्स के लिए निकला हुआ, जिसमें कुल संतावन वेकेंसी है। और इसके बाद यहाँ पे मैं बात करता हूँ डिप्लोमा के लिए अप्रेंटिसशिप निकला, जिसमें कुल इकहत्तर वेकेंसी है। तो यहाँ पे आप लोग देख पाएंगे, यहाँ पे नाम लिखा हुआ है अंतर्गत Chhattisgarh state power generation company limited के द्वारा दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए निम्नलिखित संकाय मतलब ब्रांचेस में प्रशिक्षु को एक वर्ष की अप्रेंटिसशिप प्रशिक्षण हेतु किए जाते हैं, ठीक है, नियोजित किए जाते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है ब्रांच का नाम देखिए, मैकेनिकल के लिए यहाँ पे कुल रिक्तियाँ चौबीस पोस्ट रहेंगी, इलेक्ट्रिकल के लिए बाईस पोस्ट है, ठीक है, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल में सबसे अधिक पोस्ट है। उसके बाद तीन तीन दो दो एक एक करके सभी डिपार्टमेंट पोस्ट है। इसके लिए जो आपको वेतन मिलेगा वो नौ हज़ार रुपये मिलेगा, ठीक है, मासिक दे। उसके बाद डिप्लोमा भी यहाँ पे देख लीजिए, तीस तीस जो वैकेंसी है इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए, बाकी डिपार्टमेंट में भी तीन दो तीन दो एक करके कुछ वैकेंसी है। और डिप्लोमा वालों को आठ हज़ार रुपये यहाँ पे दिया जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये, अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो सात प्रकार की शर्तें दी गई हैं, यहाँ पे देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला है आरक्षण, तो आप लोगों को पता है आरक्षण के पालन करते हुए वहाँ पे दिया जाएगा नियुक्ति। चयन की प्रक्रिया क्या, चयन की प्रक्रिया भी यहाँ पे देख लीजिए, अधिकारी परीक्षा होगी और साक्षात्कार में प्राप्त अंकों के आधार पर सूची तैयार की जाएगी, ठीक है। अगला देखिए, उम्मीदवारों को प्रशिक्षण एक वर्ष की अवधि के लिए होगी और प्रशिक्षण पूर्ण होने के पश्चात उम्मीदवार Chhattisgarh state power generation company limited में अस्थायी एवं स्थायी किसी भी प्रकार के रोजगार हेतु हकदार नहीं होगा। मतलब सिर्फ आपको एक साल के लिए यहाँ पे जॉब मिलेगी। अगला देखिए, जो उम्मीदवार किसी अन्य संस्था प्रशिक्षण कर चुके हैं, प्रशिक्षण ले रहे हैं या कर रहे हैं, उनका उम्मीदवार हेतु ये पात्र नहीं होंगे। अब जब इसमें आप अप्लाई करेंगे तो किन किन चीज़ों की आपकी आवश्यकता होगी मैं बता देता हूँ। यहाँ पे देखिए, दसवीं बारहवीं की आपको अंक सूची लगेगी और इंजीनियरिंग के बेस से डाल रहे हैं, डिप्लोमा के बेस से डाल रहे हैं, उसकी अंक सूची आपको लगेगी और आपको जाति प्रमाण पत्र लगेगा, ठीक है, और छत्तीसगढ़ में निवासी प्रमाण पत्र लगेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि नेशनल अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग स्कीम, ये एन ए टी एस का पोर्टल होता है, वहाँ पे आपको पंजीकरण करना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। तो वहाँ का नंबर आएगा, पंजीकरण नंबर, वो यहाँ पे डालना पड़ता है, ठीक है। छः नंबर की जो शर्त है वो ये है कि इसके समय समय पर जारी संशोधनों के अधीन भर्ती ली जाएगी। और शैक्षणिक योग्यता जो है परीक्षा परिणाम घोषित होने की तिथि से प्रशिक्षण प्रारंभ होने की तिथि के मध्य तीन वर्ष से अधिक का जो समय हो चुके उम्मीदवार को यहाँ पे पात्र नहीं होंगे। मतलब आपको जब ग्रेजुएशन के बाद तीन वर्ष से अधिक नहीं होने चाहिए यहाँ पे अप्लाई करने के लिए। और ये वही सेम बात है कि जो उम्मीदवार एन ए टी एस के पोर्टल में रजिस्टर नहीं किए हैं उन्हें इकतीस सात से पहले वहाँ पे रजिस्टर करना होगा और उसके बाद ही क्या हो, ये जो आपके आवेदन होंगे वो स्वीकार किए जाएंगे, अन्यथा आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। और यहाँ पे उसका पोर्टल का भी दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे आप लोग क्या करना पड़ेगा, आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो अगर आप लोग इच्छुक हैं डिप्लोमा और इंजीनियरिंग बेस से अप्रेंटिसशिप में डालने के लिए तो निश्चित तौर पे आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और अच्छी पोस्ट है, 57 और 70 पोस्ट कम नहीं होती हैं। और इस समय भर्तियाँ काफ़ी कम आ रही हैं, तो जब तक ये कोरोना काल चल रहा है तब तक आप लोग इसमें काम कर सकते हैं, जो भी इसके लिए आयताएँ रखते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। आएगी जॉब नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।